कि नमस्कार प्रभासाक्षी न्यूज्रूम में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूं अंकर सिंग त्रिपुरा में आगामी विठान सभा चुनाओं को देखते हुए त्रिनुमोल कॉंग्रेस ने अपनी पकड मजबूत बनाने की कोशिश शुरू कर दी है लगातार त्रि Anaska और जबर्दस्त तरीके से हमिलावर है इन सब के बीच त्रपुरा प्रदेश कॉंग्रेश कमीटी के अध्यक से बीर्जीट सिनहा ने त्रिमोल कॉंग्रेश लोग पार्टी बदलने वाले नेताओं को पसद नहीं करते हैं यह का तिनुभूल का प्रिसिजन बनके कुसिष किया है लेकिन तिनुभूल को फारिक एक्सेप नहीं करते हैं जनता उसके पसंद नहीं बात में शुदिर अजन मोजुंदा जी वह अपश तिनुभूल शुड़के कॉंग्रेस में जोइन कि रिजोइन करके तिनों को पॉंग्रेस का MLA बनके कोंग्रेस का MLA भी बनकों अभी सुधिर बावुत नहीं है। उसका बार पास से MLA Congress का, Congress को के तिनों उन्य गया था। लेकिन चार पास मैना भी नहीं रूपा, जनता कोई पार्टी बदल करने उड़ा को पसंद नहीं करें। इतना ही नहीं शिन्हा ने त्रिपुरा में टीमसी को बाहरी बताया है कुछ ऐसा ही टीमसी ने परश्री मंगाल के विधान सभाचुनाव में भाजपा के खिलाप इस्तिमाल किया था और उसे उसका नतीजा भी मिला दूसरी और त्रिपुरा में ट्रिनुमूल कॉंग्रेश और भाजपा के बीच आरोप रत्यारोप निती पूरी तरीके से तेज हैं त्रिपुरा पुलिस ने परश्री मंगाल की त्रिणुमूल कॉंग्रिस की नेता सायानी घोष को हत्या के प्रयास के आरोप में गिरफ्तार कर लिया है इतना ही नहीं घोष पर मुख्यमंत्री विपलब कुमार देव की एक नुकर सबा के दौरान उन्हें धमके देने का भी इसके साथ ही त्रिनुमूल के बड़े नेता अभिशेक बैनर जी की रैली के भी इजाजत नहीं दी जा रही है ऐसा त्रिनुमूल का दावा है और कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में त्रिपुरा में त्रिनुमूल कॉंग्रेशन भाजबा के बीच जुबानी जंग और अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बैल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके